नमस्कार, आप देख रहे हैं दोपहर_WAR, मैं हूँ रमन पांडे। राजधानी Lucknow में गुरुग्राम के रायन इंटरनेशनल स्कूल जैसा हादसा सामने आया, जहाँ एक बच्ची ने ही दूसरे बच्चे पर जानलेवा हमला कर दिया। इस लड़की ने सात साल के मासूम पर एक नहीं, दो नहीं, बल्कि ताबड़तोड़ कई हमले किए। इतना ही नहीं, सातवीं में पढ़ने वाली लड़की पर इस कदर सनक सवार थी कि उसने बच्चे के हाथ पैर बांधकर उसे बाथरूम में बंद कर दिया। लड़की ने यह सब महज इसलिए किया ताकि स्कूल की छुट्टी हो जाए। ऐसे में बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि आखिर बच्चों की मासूमियत कहाँ खोती जा रही है। जो बच्चे स्कूल में अच्छी शिक्षा लेने जाते हैं उनके अंदर एक कातिल वाली भावना कहाँ से आ रही है, उनका माइंडसेट कौन बदल रहा है, ये एक बहुत अहम सवाल है। बहुत अहम सवाल इसलिए भी है कि जो लड़की का बैकग्राउंड मिला है उसके हिसाब से ये पता चला है कि वो दो बार और भी घर से भागने की कोशिश कर चुकी थी और उसका व्यवहार असामान्य था, ऐसा पुलिस कह रही है। दूसरी तरफ जो बाल सुधार गृह जहां उसको भेजा गया था बाराबंकी में, वहां की काउंसलर का ये कहना है कि इसमें ब्लू व्हेल का एंगल भी हो सकता है, लेकिन लड़की के माता-पिता इस बात से इनकार कर रहे हैं। उनका कहना है कि घर में सिर्फ एक लैपटॉप है जो खराब है और एंड्रॉयड फोन नहीं है और बाकी सब सिंपल फोन है। दूसरी तरफ एसएसपी दीपक कुमार का भी यही कहना है कि इसमें ब्लू व्हेल एंगल का कोई कनेक्शन नहीं है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर जिन स्कूलों में मासूम पढ़ने जा रहे हैं, जिन स्कूलों को हम महफूज समझते हैं, हम स्कूल के गेट पर अपने बच्चों को ड्रॉप करने के बाद निश्चिंत हो जाते हैं, अपने काम पे लग जाते हैं और ये सोच के कि हमारा बच्चा महफूज होगा, लेकिन वहाँ वो महफूज नहीं है। वो महफूज किस वजह से नहीं है और कहाँ से ये इन ये ये किलर माइंडसेट आ रहा है बच्चों में, इस पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़ चुके हैं। नवीन श्रीवास्तव बीजेपी प्रवक्ता, आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्रदीप सिंह कांग्रेस प्रवक्ता, बहुत बहुत स्वागत है। और वीरेंद्र सिंह हमारे Lucknow के ब्यूरो चीफ और वरिष्ठ सहयोगी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं दोपहर_WAR और ये जानने की कोशिश करते हैं कि पुलिस पर भी इस मामले में सवाल उठ रहे हैं। सवाल इसलिए उठ रहे हैं कि पुलिस ने अगर हल्की धाराएं नहीं लगाई होती तो स्कूल के प्रिंसिपल को जमानत नहीं मिलती। दूसरा सवाल यह है कि जिस समय उसकी अरेस्टिंग हुई थी उसके बाद प्रिंसिपल ठहाके लगा के हंस रहा था, कहीं ये पुलिस की लापरवाही है? इसके बाद जो घटना हुई उसके बाद पुलिस का क्या रोल रहा है, इस पर भी चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं दोपहर_WAR और देखते हैं कि इसके पीछे क्या-क्या फैक्ट्स हो सकते हैं। इससे पहले कि शुरू करें दोपहर_WAR, आपको बता दें कि बाल संरक्षण आयोग की चेयरमैन जूही सिंह ने कल रात डिबेट में आठ बजे ये कहा था कि वो पत्र लिखेंगी इस बाबत, और आज उन्होंने Bharat Samachar से बातचीत करते हुए कहा है कि उन्होंने पत्र लिख दिया है। उनका क्या कहना है वो सुनवाते हैं और साथ ही साथ डेप्यूटी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का भी बयान आया है, पहले वो सुनवाते हैं, उसके बाद जाएंगे डिबेट।
हमने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसएसपी को नोटिस जारी करके जवाब मांगा है कि चौदह दिन के अंदर इस केस का निस्तारण करके और एक विस्तृत रिपोर्ट संरक्षण आयोग के सामने प्रस्तुत करें, क्या एक्शन लिया गया, क्या हुआ, अगर कोई पुलिस इन्वेस्टिगेशन में कमी हो तो वो कमी क्यों हुई, उनसे एक एक्सप्लेनेशन भी मांगा है। साथ ही उनको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि Lucknow के आसपास के जो सारे स्कूल्स हैं उसमें गाइडलाइंस दी गई हैं जिससे बच्चों की सुरक्षा और बच्चे महफूज रहें। साथ ही बस में भी सुरक्षा गाइडलाइन दी गई हैं, तो उनको सुनिश्चित कराकर हमको एक डिटेल रिपोर्ट करें। पर डीजीपी और होम सेक्रेटरी से जवाब मांगा है कि इस तरह की घटना क्यों हुई और क्या एक्शन लिया गया। चौदह दिन के अंदर उनको भी एक रिपोर्ट देने के लिए कहा है, नहीं तो फिर बाल संरक्षण आयोग और कड़ी कार्रवाई करने पर बाधित होगा।
बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और इसमें विद्यालय के प्रबंधन, सरकार और अभिभावक सबको मिलकर के बच्चों के अच्छे भविष्य के लिए बहुत सक्रिय भूमिका, बहुत सजग भूमिका निर्वाह करनी पड़ेगी, क्योंकि यह एक घटना चिंता का विषय है।
बच्चे ने उस लड़की को पहचानते हुए ये कहा था कि स्कर्ट वाली दीदी ने मारा। सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर क्यों मारा? क्या केवल छुट्टी के लिए ऐसा हुआ था? और उसके बाद जो ये हादसा हुआ, ये जो घटना हुई, उसके बाद पुलिस की क्या भूमिका? सबसे पहले वीरेंद्र सिंह अपने सहयोगी के पास जाते हैं। वीरेंद्र जी, पुलिस की भूमिका बहुत अजीबोगरीब नजर आई है इसमें, इसलिए कि डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी चलो स्कूल की नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि क्या जितने स्कूल हैं, जो भी गाइडलाइंस बनी है बच्चों की सेफ्टी और सुरक्षा को लेके, उनका फुल उनका पालन कर रहे हैं, क्या उनको कोई क्रॉस चेक कर रहा है? और उसके बाद जब इस प्रिंसिपल को अरेस्ट किया जाता है, वो ठहाके लगाता है और हल्की धाराएं पुलिस लगाती है, उसके बाद उसको जमानत पर रिहा कर दिया जाता है।
रमन जी, सरकार की नाक के नीचे राजधानी में ये कांड हुआ है। bright land school ने जो किया है इसकी उम्मीद नहीं थी, और वहाँ पर कैमरे हैं लेकिन वो काम नहीं करते हैं। छात्रों के की सुरक्षा के लिए फ्लोर पर जो एक अटेंडेंट होना चाहिए जो देखरेख करे कि कोई बच्चा आ, किसी के साथ कोई मिसबिहेव ना करने पाए, वो व्यवस्था नहीं थी। तो जो प्रिकॉशंस गवर्नमेंट समय समय जारी करती है वहाँ पर नहीं थे स्कूल में। दूसरा ये है कि देखिए, अब उस स्कूल की पैरवी में बड़े बड़े राजनेता और अधिकारी आ गए सामने। bright land school का अगर जो प्रिंसिपल है, इस बच्चे को जो एक एक कक्षा एक कक्षा था जिसको चाकुओं से गोदा गया है, 307 की धारा में उसको गिरफ्तारी होनी चाहिए थी, क्योंकि ये हत्या की कोशिश है सीधे सीधे। और ये रसूखदारों के प्रभाव में अगर प्रबंध तंत्र ये सब बच जाएंगे, मनमानी फीस वसूलेंगे, मनमाना काम करेंगे, अभिभावक स्कूल में जाते हैं तो उसको बेइज्जत करते हैं, भगा देते हैं। ऐसे स्कूलों के पर अगर रियायत बरती गई तो आने वाले दिनों में उनकी मनमानी और बढ़ेंगी और ऋत्विक जैसे कांड और सामने आएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत दुरुस्त बात है। प्रदीप सिंह, आपसे जानना चाहेंगे, स्कूलों को जो गाइडलाइंस जारी की जाती है उसको स्कूल बिल्कुल मनमाने तरीके से फॉलो करते हैं, यानी फॉलो नहीं करते हैं, उसको क्रॉस चेक करने का कोई एक मैकेनिज्म नहीं है हमारे पास। दूसरी बात यह है कि स्कूलों की फीस वैसे उलूल जुलूल पैसे वसूलते हैं, उसको क्रॉस चेक करने का कोई मैकेनिज्म नहीं है। कानून बने, नियम बने, तमाम चीज़ें बनी, लेकिन कोई मैकेनिज्म नहीं बना। तीसरी चीज़ ये है कि ऐसे स्कूलों के खिलाफ जो इंसिडेंट हुआ है Lucknow में, उनके खिलाफ एक्शन भी तगड़ा अगर नहीं लिया जाएगा तो कहीं ना कहीं वो अपनी जिम्मेदारियों से हमेशा भागेंगे और वो महसूस करेंगे कि उनके खिलाफ कोई कुछ नहीं कर सकता।
रमन जी, सरकार और इन और इन स्कूलों के बीच में का जो सिंडिकेट काम करता है, ये सिंडिकेट बहुत मजबूत है। सरकार, सरकारें कोई भी हो, सरकारें इन, इन स्कूलों के सिंडिकेट का आगे झुक जाती हैं। आप आप ये देखिए कि इन स्कूलों के अंदर जहाँ जिस परिसर, जहाँ पे जिस वॉशरूम में बच्चा गया और वहाँ पे इस तरह की घटना घट रही है, उसके सामने कैमरा नहीं लगा हुआ, वॉशरूम के सामने गाइडलाइन है कि एक, एक व्यक्ति बैठा होना चाहिए जो इस बात पर निगरानी रखे कौन बच्चा जा रहा है वॉशरूम, कौन जा रहा है और कितनी देर तक वहाँ रुक रहा है, इस बात की इस बात की निगरानी होनी चाहिए। उस बस का ड्राइवर और उस बस का कंडक्टर और क्लीनर या इसके अपने इसके लाइसेंस क्लियर होने चाहिए, उनका करेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सारी गाइडलाइन है कैमरा और उस गैलरी के अंदर भी सीसीटीवी कैमरा होना चाहिए। ये सारी गाइडलाइन है, इस गाइडलाइन पर ना स्कूल कोई काम कर रहे हैं और ना ही करने की कोशिश है इनकी। ये लगातार केवल पैसे वसूली का धंधा और पूरी तरह का सिंडिकेट काम कर रहा है। वजह क्या हो रही, समाज में जो एकल परिवार की एक व्यवस्था चली आ रही है, उसमें हो ये रहा है कि इस परिसर के अंदर जो हम लोगों का बचपना आपने देखा होगा कि हम या कि कक्षा एक से कक्षा पाँच तक प्राइमरी सेक्शन होता था, उसके बाद मिडिल सेक्शन होता था, उसके बाद इंटर, इंटर सेक्शन होता था।
जी भैया। हेलो। हेलो।
आज की स्थिति क्या है कि प्राइमरी सेक्शन से लेकर इंटर सेक्शन तक एक ही कैंपस में है। वहाँ पे जो इंटर या मिडिल क्लास का जो लड़का वो ताकतवर और मजबूत होता है, वो इनके साथ कोई भी घटना कारित कर सकता है।
जी।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जब एकल व्यवस्था जब परिवार की हो रही है, इसमें परिवार परिवार के माता पिता दोनों बाहर अपने जॉब पे जा रहे हैं, ये लड़के अकेले रह रहे हैं, इनके अंदर तमाम चीजें निकल कर आ रही हैं। और, और स्कूलों में दो चीजों जो सीधे सीधे हटा दी गई हैं, नैतिक शिक्षा और प्लेग्राउंड। प्लेग्राउंड की स्थिति यह है कि किसी भी परिसर के अंदर ऐसी जो प्लेग्राउंड की व्यवस्था अधिकतर में है नहीं, और जो क्लास चल भी रही है वहां पर कोई व्यवस्था नहीं है। हम अगर अगर एक बार नैतिक शिक्षा और प्लेग्राउंड के
नवीन श्रीवास्तव जी।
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 अगर बात करें, फिजिकल एजुकेशन पे बात करेंगे, तो निश्चित तौर पर इस समस्या का निदान की तरफ पहला कदम जरूर होगा। ये
नवीन श्रीवास्तव जी, आखिर स्कूल प्रशासन को पुलिस क्यों बचा रही है?
जी। नहीं, स्कूल प्रशासन को पुलिस कतई नहीं बचा रही है। पुलिस ने जो धाराएं लग सकती थी लगाया भी, जमानत हो गई, ये अलग की बात है।
नहीं,
नहीं, धारा लग
जी।
जमानत जमानत धाराएं
नहीं नहीं,
सकती थी नहीं, ये 120 बी के तहत आ रहे हैं, 307 हुआ है,
हल्की हुई हैं।
देखिए
और 120 भी
और जो कि आपकी व्यवस्था नहीं है, 120 बी के तहत ये आ रहे हैं, इनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए और इनकी इन पर जो न्यायालय को कार्रवाई करनी चाहिए 120 बी के तहत करनी चाहिए।
नहीं, और वैसे भी 120 भी और वैसे भी 120 भी नॉन बेलेबल है, तो ये ये धाराएं हल्की क्यों लगाई गई?
जी,
नहीं, ये मैसेज पूरा खराब हो गया।
दे,
देखिए बहुत साफ है, इसमें किरकिरी पुलिस की तय है और ये मामला साफ दर्शाता है कि पुलिस ने राजनीतिक दबाव में प्रिंसिपल को छोड़ दिया है।
देखिए मैं बता दूं रमन जी, 120 भी वहां लगाई जाती है जब यह होता है कि आपने कोई षड्यंत्र किया है, ठीक है, जानबूझ के षड्यंत्र किया है।
जी।
ये जानबूझ के षड्यंत्र है, ये जानबूझ के षड्यंत्र है।
विश्व नहीं नहीं, सुन सुन लीजिए प्रदीप जी जरा, आप आप बोले यार सुन लीजिए करिए ना प्लीज भैया, बहुत गंभीर विषय पर राजनीतिक बात नहीं हो रही है। देखिए धाराएं तो निश्चित रूप से 120 बी हो या जो भी धाराएं हैं, मैसेज ऐसा जाना चाहिए कि अगर विद्यालय प्रबंधन कहीं अपनी लापरवाही करता है, कहीं बच्चों की सुरक्षा के साथ कोताही बरतता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
कहां जा रहा है?
नहीं ठीक है, नहीं नहीं
गिरफ्तारी पर ठहाके लगा के हंस रहा है, इसका मतलब वो
अरे डीआईएस दूसरे
गिरफ्तार नहीं, ये तो
कॉन्फिडेंट था, वो
दिन बच्चों के कपड़े
या या तो या तो नहीं
कॉन्फिडेंट था कि उसका कुछ नहीं होना है।
उतरवाए जा रहे हैं।
नहीं या या ये
बदतमीजी की पराकाष्ठा देखिए, दूसरे दिन बच्चों के कपड़े उतरवाए जा रहे हैं, अभिभावक सड़क पर है इसलिए कि उनके बच्चों के कपड़े उतरवाए जा रहे हैं, तो बदतमीजी हो रही है।
देखिए सबसे बड़ी चीज़ रमन जी क्या है कि इस तरह की घटना चाहे हरियाणा में हुई या Lucknow में हुई, यह सारी दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं हैं। बच्चे किस मानसिक स्थिति में जी रहे हैं यह भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है।
नहीं, वो प्रश्न है, लेकिन सरकार, लेकिन लेकिन विद्यालय प्रशासन के खिलाफ एक्शन क्या लिया जा रहा है, ये ये भी एक बहुत बड़ा सर जी,
नहीं नहीं विद्यालय प्रश्न नहीं, नहीं सरकार सुन लीजिए मेरी सर सुन तो ले जरा सुन ले। देखिए सरकार ने गाइडलाइंस बनाई, चाहे केंद्र सरकार नहीं फॉलो करने के लिए भी सिस्टम पूरा है, तो कहीं ना कहीं जिन लोगों को यह जिम्मेदारी है कि जो गाइडलाइंस बनाई गई हैं उनका विद्यालय प्रशासन ठीक ढंग से अनुपालन कर रहा है नहीं कर रहा है, उनके खिलाफ उनको ध्यान देना चाहिए और उनकी लापरवाही है तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई।
लेकिन फॉलो कहाँ हो रही है? ठीक है, चलिए मैं आपसे एक और सवाल, इसी से जुड़ा सवाल पूछता हूं। मुझे एक बात बताइए, जो स्कूलों के लिए गाइडलाइंस बनी है उनको इंश्योर कौन कराता है?
जी
क्या कोई कोई आप Lucknow के सारे स्कूलों को बता दीजिए, मुझे नहीं लगता है वीरेंद्र जी कि Lucknow Lucknow के प्राइवेट स्कूलों में रूटीन चेकअप के लिए, रूटीन चेक के लिए डीआईओएस कहीं जाता होगा कभी, मुझे नहीं लगता है।
नहीं उनको
कभी नहीं जाते हैं सरकारी तंत्र में। तो देखिए सरकारी नौकरी में आना ही,
लोगों को तो पता ही नहीं है कि डीआईओएस उनका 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 निरीक्षण करने आ सकता है।
रमन जी, रमन जी ज़्यादातर स्कूल देखिए सत्ताधारी दलों से जुड़े हुए विधायकों के, मंत्रियों के, नेताओं के रहते हैं।
बहुत सारे अभिभावकों को तो ये पता भी नहीं है। जी
तमाम सारे स्कूल राजनीतिक लोगों के हैं। जो भी डीआईएस होता है वो प्राइवेट स्कूलों के बजाय वो तो सरकारी तंत्र में उलझा रहता है। उसको तो जो जिले के सरकारी स्कूल है उनमें भर्ती से लेके बेईमानी से लेके यही सबसे फुर्सत नहीं रहती है। सरकारी तंत्र में तो नौकरी मिलना ही इस बात का सूचक है कि जो वेतन मिलेगा उसको बचाना है और घूस से खाना है, तो घूस के लिए लोग घूमते रहते हैं।
जी, चलिए राजेश राजेश हमारे साथ जुड़ गए हैं जो कि ऋतिक के पिता हैं। राजेश, आपसे राजेश राजेश का से संपर्क।
देखिए हाई कोर्ट के चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी का बेटा है ऋतिक।
जी
आज प्रिंसिपल प्रभावशाली है, ये छोटे कर्मचारियों की आवाज दब जा रही है। उस आदमी की आवाज कौन सुनेगा? पुलिस नहीं सुनेगी, उस आदमी की आवाज जिला प्रशासन नहीं सुनेगा। साथ साथ मंत्री हैं Lucknow में। अगर मुख्यमंत्री ट्रॉमा सेंटर ना जाते रमन जी तो इस बात की गारंटी देता हूं कि कोई मंत्री ऋतिक के घर तक या अस्पताल तक उसको देखने ना जाता।
बिल्कुल। नवीन श्रीवास्तव जी,
जी
सबसे बड़ा सवाल यह है कि स्कूलों के खिलाफ इस तरह का एक्शन अगर ढीला ढाला लिया जाएगा तो फिर कहीं ना कहीं कोई मैसेज कमजोर होगा। दूसरा सवाल यह है कि बच्चों की पॉजिटिव पेरेंटिंग वो एक अलग चीज़ है, लेकिन सरकार की और पुलिस की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको ठीक से अगर निभाया जाए तो कम से कम स्कूल अपने वहां इतना सख्त एडमिनिस्ट्रेशन कर देंगे कि इस तरह की वारदातें कोई करने की हिम्मत नहीं करेगा।
निश्चित रूप से रमन जी, देखिए मैंने पहले भी कहा कि जिन लोगों के पर यह जिम्मेदारी है, डीआईएस हो या जो भी संबंधित अधिकारी हो, जिनका यह कर्तव्य है, जिनका यह काम है कि वह जो सरकार द्वारा नियम बनाए गए हैं बच्चों की सुरक्षा को लेके उसका अनुपालन सुनिश्चित कराएं। अगर वो नहीं कर रहे हैं, इस तरह की घटनाएं हो रही हैं, तो उनकी भी जवाबदेही बनेगी और हमारी सरकार उनकी जवाबदेही पर उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेगी। दूसरी चीज रमन जी मैं कहना चाहता हूं, इनसे अलग हटके, देखिए ज्यादातर विद्यालयों में हर महीने पीटीएम होता है, पेरेंट टीचर्स मीटिंग होती है। हम सरकार पर, ठीक है, सरकार पर निर्भर, सरकार की जिम्मेदारी है कि सुरक्षा को सुनिश्चित कराए, लेकिन एज ए पेरेंट हमारी भी कुछ ड्यूटी है। हम जब पेरेंट टीचर मीटिंग में जाते हैं तो हमें भी यह देखना चाहिए कि विद्यालय में जो गाइडलाइंस के अनुसार सुविधाएं हैं या नहीं है, नहीं है तो उसकी शिकायत करनी चाहिए। विद्यालय नहीं, विद्यालय प्रबंधन से, डीआईएस से संबंधित बिल्कुल नहीं, हाइपोथेटिकल कतई नहीं है।
कहां शिकायत करेंगे बताइए? मेरी बात सुनिए, अरे क्या बात करते हैं, हाइपोथेटिकल बात है ये। एक बात बताइए, अगर अगर आप जाते हैं, सुन लीजिए मेरी बात सुनिए,
आप सुनिए रमन जी, अगर आप शिकायत ही नहीं करेंगे, आप अपने बच्चे को फीस देने के लिए तो बहुत छांट के अच्छे स्कूल में भेजेंगे पढ़ने के लिए, लेकिन स्कूल में सुविधाएं हैं कि नहीं है, आपका बच्चा सुरक्षित है कि नहीं, यह आपकी भी जिम्मेदारी है कि नहीं देखना।
जू जू जूही सिंह हमारे साथ, जूही जूही सिंह हमारे साथ, जी जी
और अगर आपको लगता है कि विद्यालय प्रबंधन अपनी जिम्मेदारी को निर्वहन नहीं कर रहा है तो आप संबंधित अधिकारी का शिकायत तो पहले कीजिए।
चलिए इस पे डिबेट, इस पे इस पे चर्चा करेंगे। बाल संरक्षण आयोग के चेयरमैन जूही सिंह हमारे साथ जुड़ गई हैं। जूही जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Bharat Samachar में। जूही जी, आ, आ, सबसे पहले आपको धन्यवाद देना चाहेंगे कि आपने एक स्ट्रांग लेटर लिखा है और Bharat Samachar से बातचीत में इसका खुलासा किया आपने कि डीएम को लिखा है, आपने डीजीपी को भी लिखा है। तो कुल मिला जुला के आपको क्या लगता है कि एक ऐसा मैकेनिज्म नहीं बनना चाहिए ताकि ये लोग बिना लेटर लिखे या बिना प्रेशराइज हुए कहीं ना कहीं काम करते रहें? इसलिए कि प्राइवेट स्कूलों में कहीं रोक टोक, कहीं वो मेंटेन कर रहे हैं नहीं गाइडलाइंस को, कहीं कोई मैकेनिज्म नहीं है गवर्नमेंट की।
जी, मैकेनिज्म लॉ है और इसके लिए पेरेंट्स को शिकायत करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब इन लोगों को एफिलिएशन दिया जाता है, डीआईओएस के पास चिट्ठी जाती है, उन गाइडलाइंस को समय समय पर डीआईओएस, जिलाधिकारी या कोई भी जिसको वो नामित करे उनको चेक करना चाहिए। ये स्कूलों का काम है।
जी।
अब पेरेंट्स का काम ये है कि वो अपने बच्चों को जब स्कूल को सौंपे तो बस में बैठने से लेकर के स्कूल के बाहर निकलने तक सुरक्षा की जिम्मेदारी स्कूल प्रबंधन की होती है। स्कूल प्रबंधन में जब एक बार शिक्षा का अधिकार अन्य अधिकार बन चुके हैं बच्चों के, तो पेरेंट्स घर में जरूर सुरक्षा कर सकते हैं। अगर जिलाधिकारी या कंसर्न अधिकारी वो काम नहीं कर रहे हैं तो वो अपनी जिम्मेदारी से भाग रहे हैं। इसके लिए बच्चे शिकायत करें या पेरेंट्स शिकायत करें, इसका इंतजार करना एक बड़ी ही अजीब बात है। और साथ ही बहुत सारे ऐसे केसेस पेंडिंग भी पड़े हैं।
बिल्कुल।
हम लोग के पास शिकायतें आती हैं, हम लोग अधिकारियों को पत्र भेज दें, ये पत्र भी भेजा है और चौदह दिन के अंदर जैसा कि आपने ये मुद्दा उठाया था दोनों ही मसलों पे, एक जो एनकाउंटर वाला मसला है और इस मसले, दोनों ही मसलों पे जवाब मांगा है।
जी
आशा है अधिकारी अपना अब तो काम करेंगे। जी
जी जूही जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।
तो कुल मिला जुला के देखिए, आपने ये ये बात कही कि पेरेंट्स को शिकायत करनी चाहिए नवीन श्रीवास्तव जी।
जी।
एक बात मुझे ये बताइए, मैं पीटीएम में जा रहा हूँ, मुझे ये लग रहा है कि वहाँ पे फायर सेफ्टी नॉर्म्स नहीं हैं और ठीक तरीके से नहीं है।
जी।
स्कूल प्रशासन के प्रेशर में एक अभिभावक इतना घिरा होता है चारों तरफ से कि वो शायद ही इस तरह की एक नॉर्मल आदमी शायद ही वीरेंद्र जी कोई शिकायत करने की कोशिश करता है। दूसरा पहलू ये है कि अगर फायर सेफ्टी नॉर्म्स नहीं हैं, वहाँ पे सुरक्षा के इंतजाम नहीं है, वहाँ पे तमाम चीज़ें जो गाइडलाइंस हैं उनका पालन नहीं हो रहा है, तो स्वतः संज्ञान भी तो डीआरएस काहे के लिए है,
नहीं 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 रमन जी मैं एक चीज बता दूं, देखिए
नहीं तो इसके लिए सरकारी तंत्र कहाँ है?
सरकारी तंत्र किस लिए है?
सरकारी तंत्र क्या कर रहा है?
सरकारी देखिए मैंने जो बात की सर, मैंने तो पहले ही कहा कि इसको जो नियम कानून बने उनका अनुपालन कराने के लिए जिनकी जिम्मेदारी है उनको इसका ध्यान देना चाहिए, इसको कर, अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर नहीं, लेकिन सुन लीजिए, वही मैं कह रहा हूं,
नहीं तो कहाँ दे रहे हैं, सरकार तो आपकी है।
इनकी ज़िम्मेदारी वो इतने दबे हुए हैं इन स्कूल के मालिकों के सामने, इन राजनेताओं के स्कूल हैं, दबाव में रहते हैं डीएम।
लेकिन अगर कोई अधिकारी, सुन लीजिए, अगर प्रदीप जी एक मिनट सुन लीजिए, नहीं नहीं सब है भैया, सुन लीजिए, सुन तो लीजिए यार, सुन लीजिए मेरे भाई, मेरे भाई सुन लीजिए, चलिए आप बोल लीजिए, पहले आप बोल लीजिए, अब मैं भी यही करूंगा, जब आप बोलेंगे मैं
और डीएम के आप बताइए, इसी इसी जाड़े में डीएम की चिट्ठियाँ गई, स्कूल कॉलेज खुले रहे, तमाम बार इनके आदेशों का उल्लंघन स्कूल करते हैं। आप ये बताइए
चलिए
बोलने
कि ऐसी परिस्थिति
चलिए
ना दूं आपको,
में क्या
बोलिए नवीन जी, बोलिए।
आप बहस को डिटेल मत करिए,
क्या क्या ये बच्चों का भविष्य
नवीन जी, नवीन जी बोलिए।
आप
सुरक्षित है?
जी जी नवीन जी बोलिए।
आप बहस को डिटेल मत करिए, जब गंभीर देखिए, अगर कोई प्रशासनिक अधिकारी अपने कर्तव्य का निर्वहन नहीं कर रहा है तो हम अपने बच्चे को उस ईश्वर के भरोसे नहीं छोड़ सकते हैं। हम उसकी शिकायत करेंगे, अप्रोप्रिएट अथॉरिटी, जो कंसर्न अथॉरिटी, उसका शिकायत तो हमें करनी पड़ेगी कि इस विद्यालय में इस गाइडलाइन के अनुसार काम नहीं हो रहा है, सुरक्षा व्यवस्थाएं नहीं है। आप, हम ये कह के कि एक आम आदमी शिकायत, शिकायत तो हमको करना पड़ेगा। अगर कहीं प्रशासन में गलती हो रही है, कहीं अधिकारी अपने कर्तव्य नहीं, बिल्कुल है, बिल्कुल है, नहीं नहीं प्रदीप जी, अरे यार आप बिला मतलब की बात आप करते हैं।
सरकार की कोई ज़िम्मेदारी नहीं, प्रशासन की कोई ज़िम्मेदारी नहीं, अभिभावक की ज़िम्मेदारी है, उनको ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए, ऐसा भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता कह रहे हैं। सरकार की कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, उनको कोई, उनको डीएम की कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, कॉलेज प्रशासन की कोई ज़िम्मेदारी नहीं, जो भी ज़िम्मेदारी है अभिभावक की ज़िम्मेदारी है।
मैं कह रहा हूं कि अगर कोई अधिकारी गलत कर रहा है, नहीं कर रहा है अपने कर्तव्य का निर्वहन, तो आप शिकायत करेंगे कि नहीं करेंगे? उसके खिलाफ कार्रवाई की बात करेंगे कि नहीं करेंगे आप?
कटघरे में कहीं कोई खड़ा है तो अभिभावक खड़ा है, क्योंकि बच्चे की, की मौत की तरफ़ बढ़ रहा है उसका बच्चा है।
अच्छा ये बताइए, चलिए शिकायत करनी चाहिए, ठीक है, ये घटना हो गई, इतनी बड़ी घटना Uttar Pradesh की राजधानी Lucknow में हो गई, उसके बाद जिस तरीके से स्कूल प्रबंधक को, स्कूल के प्रिंसिपल को जिस तरीके से बेल मिल गई, हल्की धाराएं लगाई, इसकी शिकायत कहाँ की जाए? Uttar Pradesh की जनता को यही बता दीजिए।
नहीं, शिकायत क्या कि आप, आप चला रहे हैं इसको, सब सारे लोग गंभीरता से।
नहीं तो कहाँ की जाए शिकायत?
आपने पुलिस अधीक्षक से भी बात की, सबसे बात की आपने, और देखिए नहीं नहीं जो भी देखिए,
उसके लिए अभिभावक का जाना चाहिए, इधर थोड़ा सा टहलना चाहिए, धरने प्रदर्शन करना चाहिए, सरकार ने अपना काम कर दिया।
रमन जी देखिए, उसने पुलिस पर दबाव बनाने के लिए छात्रों से प्रदर्शन करवा दिया स्कूल प्रबंधन ने,
देखिए जो भी संबंधित जी
स्कूल जिंदाबाद, स्कूल जिंदाबाद, स्कूल जिंदाबाद करवाया।
जिंदाबाद करवा दिया। तो और ऐसी धाराओं में उसको भेजा गया, तुरंत वो जमानत पा गया, वो ठहाके लगा रहा है थाने में बैठकर। तो ये इतना इस तरह का स्वरूप आप जब देखते हैं, और राजधानी में जहाँ पूरी सरकार बैठी है, अगर वो सबको मुंह चिढ़ा रहा है, कानून का माहौल उड़ रहा है और सत्ता में बैठे हुए लोग आंखें बंद किए हुए हैं, तो अब ये काहे का रामराज है, काहे की सरकार है, काहे के ब्यूरोक्रेसी और अधिकारी बैठे हैं।
और, और हो सकता है कि ये जो ब्लू व्हेल का एंगल है ये भी इसको कहीं कहीं ना कहीं डाइवर्ट करने के लिए स्कूल प्रशासन की तरफ से ये फैलाया जा रहा हो।
रमन जी, आप अगर अच्छे स्कूल में आपका बच्चा पढ़ता है और आप शिकायत लेके चले जाइए तो वहाँ आपको बेइज्जत होना पड़ेगा। वहाँ प्रिंसिपल,
और रमन जी, अभी
आप आपकी हिम्मत नहीं है
प्रशासन,
विवेचना सही दिशा सही
शिकायत करने की,
आपकी हिम्मत नहीं आप शिकायत कर
दिशा में ही चल रही है, ये
आपकी हिम्मत नहीं है।
दें।
कैसे तय हो गया?
एक बात बताइए, एक एक प्रैक्टिकल चीज, नवीन नवीन जी नवीन जी एक एक प्रैक्टिकल दिक्कत, एक
अभी विवेचना सही दिशा में चल रही है, ये तय कैसे होगा? गुरुग्राम की आप विवेचना देख लीजिए, उसी का उसी तहत में अगर आप ये विवेचना भी मानी जाए,
नहीं, गुरुग्राम में अगर सीबीआई ना
प्रैक्टिकल दिक्कत देखिए।
हाँ हाँ
होती तो खुलासा ना होता।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमें तो ये लगता है इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए।
और दूसरी एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप एक चीज सोचिए ना, नर्सरी में एडमिशन के लिए नर्सरी में एडमिशन के लिए जितनी मारामारी है पूरे Uttar Pradesh में, हर आदमी अपने बच्चे को जो प्रेस्टिजियस स्कूल्स हैं उनसे पढ़ाना चाहता है। तो उसके लिए सबसे बड़ा अचीवमेंट उसकी नौकरी से या उसके जीवन का सबसे बड़ा अचीवमेंट होता है जब नर्सरी में किसी अच्छे स्कूल में, बड़े स्कूल में जिसमें वो चाहता है वहां उसके बच्चे का एडमिशन हो जाता है। आप कैसे ये एज्यूम कर सकते हैं कि वो पहली पीटीएम में या दूसरी पीटीएम में या तीसरी चौथी बार पीटीएम में वो जाके शिकायत करेगा?
जाके शिकायत कर दे।
कैसे एज्यूम कर सकते हैं?
देखिए रमन जी, बहुत गंभीर विषय, दुर्भाग्य से हमारे देश में जो शिक्षा की अभी तक प्रणाली रही है, हम अपने बच्चों को, हर माता पिता चाहते हैं कि हमारे बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त करें, लेकिन प्राथमिक शिक्षा पे हम प्राइवेट स्कूलों की तरफ भागते हैं, जहां पर बच्चे टीचर्स को पाँच हज़ार से दस हज़ार सैलरी मिलती है और आपको पाँच हज़ार महीने फीस देनी होती है। हायर एजुकेशन में हम चाहते हैं हमारे बच्चे इंजीनियरिंग के लिए, मेडिकल के लिए, एमबीए के लिए गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में जाएं। सरकारी बेसिक के स्कूल जो हैं, जिसमें पढ़ाने वाले टीचर की न्यून मिनिमम जो पे है वो पैंतीस हज़ार रुपये है, हाईली क्वालिफाइड है, आपके घर से एक किलोमीटर की दूरी पे है, फीस नहीं है, किताब फ्री है, सारी चीज़ें, लेकिन हम वहाँ अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते हैं।
आदर्श वाक्य बड़ा अच्छा होता है सुनने में, सुनिए
नहीं, आदर्शवाद की बात नहीं है
अरे
आपके पूरे Uttar Pradesh में जी
आप, लेकिन आप एक चीज बताइए रमन जी, रमन जी सुन लीजिए,
पूरी पूरी घटना को आप
जी
मैं आपके प्रश्न का जवाब दे दूं, पहले
देखिए, बच्ची के माता
जी
सुन लीजिए।
पिता जो अपराध जो
हाँ हाँ चलिए बताइए,
नहीं नहीं सुन लीजिए,
अपराधी घोषित कर दी गई है,
चलिए बताइए नवीन जी,
आपने जो आपने जो
उसके माता पिता का
जी नवीन जी
प्रश्न किया,
बयान देखिए।
बताइए, नवीन जी बताइए,
उसके माता पिता जी कहते हैं कि वो
आपने प्रश्न किया कि
प्रदीप जी, नवीन
गाड़ी देखिए,
आपने प्रश्न
जी को बोलने दीजिए,
नहीं नहीं, ये
किया कि
जी जी
गाइडलाइन है, ये गाइडलाइन है।
बच्चे के एडमिशन के लिए, बच्चे
जी चलिए
बच्ची के माता पिता कहते
के एडमिशन के सम,
बताइए, आप आगे बोलिए।
हैं कि बच्ची को अब
हाँ,
प्रदीप
गाड़ी के में
जी नवीन,
जी को बोल लेने दीजिए, पहले पहले बोल लीजिए आप।
बैठा के ले जा रहे हैं और जब जब जब
प्रदीप जी, प्रदीप जी सालिए,
इतने
अपराधी
नवीन जी,
इतने गंभीर बात तो इस तरह का गैर गंभीर बात करा रहे हैं
को अपराध नहीं, ये गंभीर बात नहीं है,
नवीन जी बताइए,
आप, जो कह रहे हैं पहले जवाब सुनिए आप, या आप ही बोल लीजिए।
ये गंभीर बात नहीं है। बच्ची का उस अपराधी को आप अपराधी मान रहे हैं, उसके माँ बाप को आप उसके साथ नहीं ले जा रहे हैं, उसको दूर छोड़ दे रहे हैं, गाड़ी लेकर जा रही है, वो पूछ रहे हैं आप कहाँ जा रहे हैं, ये भी पुलिस नहीं बता रही है कि किस अदालत में ले जा रहे हैं।
चलिए नवीन जी बताइए, नवीन जी बताइए।
और जब आप नहीं, बिल्कुल आप
नहीं, प्रदीप जी को बोल लेने पहले तभी मैं बोलूंगा।
नहीं हो गया, हो गया, उनकी बात, उनकी बात
बताइए ये गलत है नहीं, पुलिस ने यहाँ पे जाति की है नहीं की? ये गाइडलाइन है कि आप जिस बच्चा जो आरोपी है उसके माता पिता को आप साथ लेके जाएंगे, माता पिता सड़क पे है, वो बता आप बता नहीं पा रहे हो कि कैसे और कहाँ जाएंगे, किस अदालत में जा रहे हैं, ये भी आप नहीं बता रहे हो।
देखिए, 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 हमारे पास वक्त बहुत कम है। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल नवीन जी ये है कि ये सोचना कि पैंतीस हजार चालीस हजार रुपए प्राइमरी स्कूल के अध्यापक को सैलरी मिलती है, वो क्वालिफाइड है, वो क्वालिफाई करके आ रहा है, इसको खाली सोचने से जी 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 बोलिए, जी बोलिए, जी बोलिए, आप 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 बोलिए, बोलिए।
श्रीमान रमन जी, अभी आपके प्रश्न का जवाब पूरा मैंने नहीं दिया। विद्वान हमारे मित्र प्रदीप जी बहुत सारे ज्ञाता हैं, बहुत विषयों पर बोलना चाहते हैं, सुन लीजिए। आपने एक बात कही रमन जी कि नौकरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों के अच्छे प्राइवेट स्कूल में एडमिशन, और अच्छे स्कूल में एडमिशन हो जाता है तो पेरेंट्स इस स्थिति में नहीं होते हैं कि स्कूल के प्रबंधन के खिलाफ कोई शिकायत करे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन यहाँ हमको आपको तय करना पड़ेगा कि प्रायोरिटी क्या है। बच्चे की जीवन हमारे लिए प्रायोरिटी है कि बच्चे की पढ़ाई हमारे लिए प्रायोरिटी, यह भी हमको तय करना। हम क्यों नहीं विरोध कर सकते हैं?
बिल्कुल बात सही है आपकी, आपकी दुरुस्त बात है।
आप क्यों नहीं हम विरोध करेंगे?
सुनिए, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है।
अगर विद्यालय प्रबंधन हमारे बच्चे को सुरक्षा नहीं दे सकता, उसके जान का खतरा है, तो हम शिकायत क्यों नहीं करेंगे?
सुनिए सुनिए
प्रबंधन से करेंगे, सरकार से करेंगे।
सुनिए,
आज जिस तरह से हम लोग बैठकर चर्चा कर रहे हैं, हम क्यों नहीं करेंगे?
लेकिन प्रैक्टिकली नहीं होता है नवीन जी, प्रैक्टिकली नहीं होता।
बिल्कुल करेंगे, कार्रवाई भी होगी रमन जी।
एक बात बताइए, जिन स्कूलों का आप जिक्र कर रहे थे वीरेंद्र जी, हाईकोर्ट कोर्ट ने कहा था कि क्यों नहीं जिलाधिकारी और क्यों नहीं जो बड़े अधिकारी हैं अपने बच्चों को प्राइमरी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, कौन पढ़ाता है, कौन पढ़ाता है?
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल नहीं, बीजेपी सरकार का कोई मंत्री पढ़ा रहा है प्राइमरी स्कूल में?
और, और दूसरे कौन पढ़ाता है बताइए? हम आप पढ़ाते हैं तो ये हाइपोथेटिकल बात है, ये हम, हम आप भी नहीं पढ़ाते हैं।
रमन जी, रमन जी, हजरतगंज,
हाइपोथेटिकल नहीं है, ये विडंबना है रमन जी, यही विडंबना है कि हम बच्चों को हायर एजुकेशन तो सरकारी
तो इस विडंबना को, मेरी बात सुनिए,
इतनी
इंस्टीट्यूट में देना चाहते हैं
तो
बड़ी घटना में
और प्राइमरी में हम
कंसर्न ये है ना,
पुलिस गलत तरीके से
नहीं पढ़ाना चाहते हैं।
कंसर्न ये है कि नहीं
तो इस, इस
विवेचना कर रही
नहीं
दबाव, लेकिन, लेकिन इस दबाव में हम अपने बच्चों के जीवन को असुरक्षित नहीं छोड़ सकते हैं कि अच्छे प्राइवेट स्कूल में पढ़ा दिया तो हम स्कूल प्रबंधन चाहे
है, ये विडंबना नहीं है, ये सरकार ये सरकारी या षड्यंत्र नहीं है। या बताइए पुलिस विवेचना गलत तरीके से कर रही है, अभिभावक अभिभावक आवाज उठा रहे
वीरेंद्र जी,
जैसा व्यवहार करे,
हैं,
वीरेंद्र जी,
जैसी व्यवस्था
अभिभावक की बात नहीं सुनी
वीरेंद्र जी,
दे, हम बोलेंगे नहीं।
जा रही है।
वीरेंद्र जी, लास्ट one minute,
आपने ये तय कैसे कर दिया कि वो आज आज वो लड़की जो पकड़ी गई है
रमन जी,
last one minute, last one minute
वो अपराधी ही है,
रमन
Virendra ji,
ये कैसे तय कर दिया आपने?
जी,
Virendra ji सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है कि विडंबना पे चर्चा करने से कुछ नहीं होगा।
देखिए रमन जी,
स्कूल जो हैं वो वही रहेंगे, स्कूलों का रसूख वैसा ही रहेगा, उनको बैकअप हमेशा मिलता रहेगा, लेकिन इनके खिलाफ कोई मैकेनिज्म बननी चाहिए ना, इनके खिलाफ कोई एक्शन होना चाहिए ना।
रमन जी, सबसे पहले तो bright land school के जो प्रबंधक हैं, इनके, इनकी दोबारा गिरफ्तारी होनी चाहिए और गंभीर धाराओं में होनी चाहिए।
गुड़गांव वाला जो मामला हुआ, गुड़गांव वाले मामले में स्कूल बंद हो गया था, कितना कितना बड़ा एक्शन हुआ वहां पे।
जी।
और
स्कूल की मान्यताएं खत्म हो, स्कूल सीज हो और प्रबंधक को अरेस्ट किया जाए 307 में।
नहीं, विवेचना की दिशा ही बदल गई रमन जी। गुड़गांव वाले मामले में देखिए विवेचना की दिशा बदल गई। पहले अपराधी आरोपी कोई और था, बाद में आरोपी कोई और हुआ। यहां पर भी आप कैसे मान ले रहे हैं कि वो बच्ची आरोपी ही है? और जो विवेचना का तरीका है वो तरीका बिल्कुल गलत है। अभिभावक लगातार आवाज उठा रहे हैं और अब पुलिस की विवेचना गलत दिशा में जा रही है।
नवीन श्रीवास्तव जी, लास्ट जवाब आपका होगा, स्कूल के खिलाफ जिस तरह से अभी एक्शन हुआ है वो पर्याप्त नहीं है, क्या इस स्कूल के खिलाफ कड़ा एक्शन होगा?
निश्चित रूप से होगा रमन जी। देखिए, डीआईएस को भी और सबको, सारे संबंधित अधिकारी को बोला गया है कि विद्यालय प्रबंधन की जो, जो टर्म्स कंडीशन पर उनको मान्यता मिलती है उसका उल्लंघन किया है तो उनके खिलाफ निश्चित कार्रवाई होगी।
चलिए उम्मीद करते हैं हम लोग स्कूल के खिलाफ कड़ा एक्शन होगा। चलिए स्कूल के खिलाफ कड़ा एक्शन होगा, हम लोग उम्मीद करते हैं, ताकि दूसरे स्कूल कम से कम सुधरेंगे, एक बड़ा मैसेज आएगा। नवीन जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, प्रदीप जी और वीरेंद्र जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, नमस्कार।